नमस्कार, आप देख रहे हैं Abnews हिंदी और मैं दिल्ली बिहार निवास मौजूद हूं और हमारे साथ Bjp के तेज MLA ललन पासवान जी हैं। ललन जी, मुख्यमंत्री समाधान यात्रा के दौरे पर औरंगाबाद में थे और मुख्यमंत्री पर कुर्सी फेंक दिया गया, आप किस रूप में इसको देखते हैं?
सबसे पहले तो Abnews के सभी दर्शकों को नमस्कार। और जो माननीय मुख्यमंत्री जी पर जो हमला हुआ है, इसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है। और इस हमला के पीछे जो भी व्यक्ति है या जिस लोगों ने भी हमला किया है, उस पर कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, उसको जल्द से जल्द जेल के अंदर होना चाहिए, क्योंकि यह किसी एक व्यक्ति पर हमला नहीं है, ये नीतीश जी पर हमला नहीं है, बिहार के चौदह करोड़ जनता मालिक पर हमला है, लोकतंत्र पर हमला है। ऐसे लोगों को लोकतंत्र का जरा भी इल्म नहीं है, इनके दिमाग में आज भी राजशाही और गुंडागर्दी चल रहा है। जानना चाहिए कि लोकतंत्र किसे कहते हैं। और democracy, democracy the way of governance which brings the revolutionary change in social and economical status of the people without any bloodshed. Democracy में ब्लड शेड का, खून खराबा का, खून के धब्बे का कोई स्थान नहीं है। यहाँ पर जो भी मुख्यमंत्री बनते हैं वो कोई यहाँ कोई कुश्ती करके, फाइट करके नहीं आते हैं। स्मूथली यहाँ पर लोकतंत्र है। यहाँ पर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनते रहते हैं, कभी ये बने कभी वो बने, और बनने के पीछे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता है। ये जनता मालिक का मत का विभाजन होता है, जिसके पाले में ज़्यादा मत होता है वही वहाँ पर बैठते हैं कुर्सी पर जा कर के। और आज बिहार के जनता का मैंडेट प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आदरणीय Nitish kumar जी के साथ है। वो मुख्यमंत्री हैं, बिहार के सिरमौर हैं, हमारे ताज हैं, हमारे आन बान और शान है बिहारियों के। और यह हमला बिहार के चौदह करोड़ जनता मालिक पर हमला है और ऐसे हमलावर पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। ये लोकतंत्र के दुश्मन हैं, भाईचारा के दुश्मन, मिल्लत के दुश्मन हैं, ये बिहार के चौदह करोड़ बिहारियों के दुश्मन हैं। हम बिहार के डीजीपी से, वहाँ के पुलिस प्रशासन से कहना चाहते हैं, इसको हल्के में मत लीजिए, इस पर राजनीतिक चश्मे से इसको देखने की जरूरत नहीं है। इसलिए बिहार की अस्मिता का सवाल है, बिहार के लोकतंत्र का सवाल है, बिहार के चौदह करोड़ जनता के स्वाभिमान का, मान सम्मान का सवाल है। इस घटना को जिसने भी अंजाम दिया है या जिसने भी दिलवाया है, उसको उठा के जेल के अंदर डालिए और उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करिए। मैं यहाँ बिहार के डीजीपी से ये मैं मांग करता हूँ, निवेदन करता हूँ, इसको हल्के में लेने की जरूरत नहीं है, इस पर राजनीतिक रंग नहीं चढ़नी चाहिए। इसको कोई भी हो, इसके पीछे कितना भी बड़ा आदमी क्यों न हो, वो बख्शा नहीं जाना चाहिए।
यही स्वस्थ लोकतंत्र की परंपरा है। जब दिल्ली में अपना चिकित्सक लाभ करा रहे हैं ललन जी, इंजीनियर हैं, जब इनसे मैंने पूछा कि ललन जी बिहार के मुख्यमंत्री पर हमला हो गया है, आप कुछ बोलेंगे, उन्होंने तुरंत मुझे समय दिया और साफ साफ इन्होंने कंडम कर दिया। बोले कि यह Nitish kumar पर हमला नहीं है, चौदह करोड़ बिहारियों पर हमला है। बिहार के डीजीपी से साफ साफ इन्होंने अपील कर दिया दिल्ली बिहार निवास से कि निश्चित रूप से तुरंत गिरफ्तारी होनी चाहिए और वैसे लोगों के पीछे जो इनके पीछे काम कर रहे हैं वैसे लोगों को भी चिन्हित कर कार्रवाई होनी चाहिए। हमारे सहयोगी प्रभात के साथ कौशलेंद्र, नई दिल्ली से।
बहुत बहुत धन्यवाद।